ये जो बार बार आपने जिस शब्द का इस्तेमाल किया राघव भाई, मुफ्त मुफ्त मुफ्त, इस पर प्रधानमंत्री की बड़ी सख्त टिप्पणी आती है बार बार, रेवड़ी कल्चर, ये मुफ्त के चक्कर में निकम्मा बनाने वाली चीजें हैं, भाई लोगों को सशक्त बनाइए, ये अलग डिबेट है राघव भाई, इस पर क्या टेक है आपका?
आज बिल्कुल जी,
रेवड़ी कल्चर, मुफ्त मुफ्त।
ये रेवड़ी कल्चर जो है, इस पर मैं एक बड़ी साधारण सी बात कहना चाहूंगा। इस देश में दो प्रकार की रेवड़ियां हैं। एक है अरविंद kejriwal जी की रेवड़ी, जिसमें हर परिवार को 300 यूनिट मुफ्त बिजली मिलती है, हर परिवार को 20,000 लीटर जो एक सामान्य सम्मानजनक जीवन जीने के लिए चाहिए होता है उतना पानी मुफ्त मिलता है। हर गरीब के बच्चे को, हर शख्स को अच्छी शिक्षा, विश्व स्तरीय शिक्षा बिल्कुल मुफ्त मिलती है, मुफ्त इलाज मिलता है, चाहे 10 लाख रुपए का ऑपरेशन हो चाहे 1 करोड़ रुपए का ऑपरेशन हो, वो मुफ्त मिलता है। तो ये अरविंद kejriwal जी की रेवड़ी है जनता के लिए। दूसरी तरफ भाजपा की रेवड़ी है, जिसमें उद्योगपतियों का 15 लाख करोड़ का कर्जा माफ किया जाता है, जिसके अंदर कॉर्पोरेट टैक्स वेवर देकर 10 लाख करोड़ की छूट बड़े-बड़े राजघरानों को, बड़े-बड़े उद्योगपतियों को दी जाती है। ये भाजपा की रेवड़ी है। हम ये दोनों रेवड़ियां आज जनता के सामने रख रहे हैं। एक kejriwal की रेवड़ी है, एक भाजपा की रेवड़ी है। लोगों को चुनना है कि उन्हें भाजपा की कॉर्पोरेट वेवर वाली रेवड़ी पसंद है या अरविंद kejriwal जी की मुफ्त बिजली मुफ्त पानी की रेवड़ी पसंद है। और मैं आपको बता दूं कि दिल्ली या पंजाब कोई इकलौता ऐसा इलाका नहीं है इस दुनिया में जहां राज्य की सरकार आज एक सम्मानजनक जीवन जीने के लिए जितना पानी, बिजली, शिक्षा और स्वास्थ्य चाहिए होता है वो मुहैया कराती है मुफ्त में। दुनिया में कई बड़े-बड़े विकसित देशों में ऐसा होता है कि पब्लिक ट्रांसपोर्ट से लेकर एजुकेशन तक, एजुकेशन से लेकर स्वास्थ्य सेवाओं तक सारी चीजें सरकार मुहैया कराती है। आखिरकार भारत का संविधान, अमन भाई, ये कहता है that India is a welfare state. Bharat एक कल्याणकारी राज्य है, कल्याणकारी सूबा है। मुझे लगता है कि ये दोनों रेवड़ियां आज जनता के सामने है, जनता को चुनने देते हैं उनको कौन सी रेवड़ी पसंद है।